ओम शांति, आप सबका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे 28 अगस्त के ईश्वर वरदान की, जहां परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम अपनी वृत्ति, वृत्ति मतलब एटीट्यूड को चेंज करें ताकि हम अपना ही भला कर पाएं, ताकि हमारा मन, हमारे इमोशंस, हमारी जो फीलिंग्स हैं, हमारा जो एटीट्यूड है और हमारा जो सोच है और नज़रिया है हर चीज़ को देखने का, वो शांत हो जाए, जिसका असर पड़ता है हमारे शरीर पर, हमारी हेल्थ पर, हमारी मानसिकता पर और हमारे भविष्य पर, हमारी उम्र पर भी। तो देखें परमात्मा कहते क्या हैं। परमात्मा पिता कहते हैं दृढ़ संकल्प रूपी व्रत द्वारा। अब व्रत होता है, व्रत कहें, व्रत कहें, जिसको कि कहा जाता है कि आपने एक दिन के लिए खाना नहीं खाया। व्रत का एक और मीनिंग होता है कि आज आपने किसी से क्रोध नहीं किया, आज आपने किसी की खामियां नहीं देखी, आज आपने किसी को बुरा नहीं कहा, आज आपने किसी की चुगली नहीं करी। इन चीज़ों का भी व्रत होता है। अब आप डिसाइड करें कि वो खाने वाला व्रत ही सिर्फ इंपॉर्टेंट है कि ये वाला व्रत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिससे कि आपका मन शांत हो सकता है। ये आप डिसाइड करें, मैं कौन होता हूँ बोलने वाला। परमात्मा कहते हैं इसलिए दृढ़ संकल्प रूपी व्रत अपनी वृत्तियों को परिवर्तन करने वाला, वृत्ति मतलब एटीट्यूड को परिवर्तन करने वाला महान आत्मा भव। विस्तार में चलते हैं। महान आत्मा बनने का आधार है पवित्रता के व्रत को प्रतिज्ञा के रूप में धारण करना। अब ये पवित्रता है क्या? परमात्मा ने हमें बिल्कुल सही सीधे तरीके से कह दिया है कि सिर्फ ब्रह्मचर्य आपकी पवित्रता नहीं। आज बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने शादी नहीं करी, बहुत सारे लोग हैं जो कि कंपेनियनशिप में रह रहे हैं सिक्सटी ईयर्स फिफ्टी ईयर्स के बाद में, एंड वो ब्रह्मचर्य में रहते हैं as a celibate, as a companion friend सिर्फ। तो फिर ये ब्रह्मचर्य से भी ऊंची पवित्रता कौन सी है? यह है आपकी सोच। आप औरों के बारे में क्या सोचते हो? कोई आपके ऊपर चिल्ला देता है, कोई आपके बारे में बुरा बोल देता है, कोई आपको नीचा दिखा देता है, सबके सामने आपकी बदनामी कर देता है, उस समय आपकी स्थिति क्या रहती है? उस समय आपको उस आत्मा के ऊपर तरस आता है, क्योंकि वो आत्मा के अंदर इतने वायरसेस हैं उसके मन के अंदर कि वो अपने साथ ही संतुष्ट नहीं है, और को क्या संतुष्ट रखेगी। वो खुद खुश नहीं है, उसकी इच्छाएं इतनी ज़्यादा है, उसको इतनी एंग्जाइटी है, उसको इतना डिप्रेशन है क्योंकि उसकी इच्छाएं बहुत ज़्यादा है, उसको लोगों से लगाव इतना ज़्यादा है, उसको क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, कहाँ होगा, इतना ज़्यादा बीमारी है उसको इन चीज़ों की कि वो आपकी इज्जत कैसे कर सकता है जबकि वो अपनी खुद के सोच की इज्जत नहीं करता है। तो क्या आपको ये ज्ञान मिलने के बाद में, ये समझ मिलने के बाद में आपका एटीट्यूड चेंज होगा? क्या आपकी सोच बेचारा, बेचारी आत्मा गुस्से में, बेचारी आत्मा इरिटेटेड है, बेचारी आत्मा एंग्जाइटी में, बेचारी आत्मा को स्ट्रेस है, बेचारी इसलिए चिल्ला रही है, इसलिए पीड़ा में, इसलिए उसके दुख है, इसलिए उसको स्ट्रेस हो रहा है।
आपका एटीट्यूड तब कैसा रहेगा? क्या उसकी बात आपको चुभेगी? क्या आप अपने आप को उस लेवल तक नीचे लेके आना चाहते हैं जहाँ की आप बोले मैं इसको दिखा दूं, इसने कहा कैसे मुझको ऐसे, ये होता कौन है मुझे ऐसे बोलने वाला, इसकी तमीज़ कैसे हुई बोलने वाले, पैसा मेरा, ये कौन होता है बोलने वाला मुझको, मैं कमाता हूँ, मैं कमाती हूँ, मेरा धन है, मेरी प्रॉपर्टी है, मेरी मिल्कियत है, मैं को इसने कैसे बोल दिया ये? ये चीज़ क्या आपके अंदर आ सकती है उस समय? नहीं आ सकती। यही चीज़ है जो कि आपको शांत रखती है, आपको हील करती है, आपको सेहतमंद रखती है, मेंटली इमोशनली भी सेहतमंद और फिजिकली भी। सब बात है एटीट्यूड की। यही चीज़ हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी में कि हम ऐसी चीज़ों को फेस कैसे करें। फिर परमात्मा कहते हैं, बाबा कहते हैं, अर्थात अपनी वृत्ति को परिवर्तन करना, दृढ़ व्रत वृत्ति को बदल देता है। आपने दृढ़ता से सोचा कि नहीं, मुझे चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे किसी के बारे में कुछ गलत सोचना ही नहीं है, क्योंकि मेरा नुकसान है इसके अंदर, मेरी हेल्थ खराब हो गई, मेरी मेंटल हेल्थ खराब हो गई, मेरी रातों की नींद खत्म हो जाएगी, मुझे अपने आप को शांत रखना है, मुझे अपने आप को संतुष्ट मणि बना के रखना है। फिर परमात्मा कहते हैं, दृढ़ व्रत वृत्ति को बदल देता है। व्रत का अर्थ है मन में संकल्प लेना और स्थूल रीति से परहेज करना कि चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, कोई इंसान आकर के मुझे प्रकृति के द्वारा चोट पहुंचाए, धन के द्वारा चोट पहुंचाए, मानहानि भी करने की कोशिश करे या मुझे मानसिकता से मुझे चोट पहुंचाए, लेकिन मुझे ये चोट लगती ही नहीं है। मैं बेफिक्र बादशाह। इतनी ताकत आ जाए आपके अंदर स्पिरिचुअलिटी की। यही चीज़ तो हम सीखते हैं। वो तभी हो सकती है जब आप अपने आप से प्यार करेंगे और परमात्मा से प्यार करेंगे, और आपको इस दुनिया की बातें, दुनिया के लोगों से कोई चीज़ ना चाहिए, चाहे वो नाम मान शान के रूप में हो, चाहे वो धन दौलत के रूप में हो। तो परमात्मा कहते हैं आपको ये सारी चीज़ ऑटोमेटिकली मिल जाती है जब आपको नहीं चाहिए होती हैं। लेकिन आप जब चाहिए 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 करते हैं, आप खुद भी स्ट्रेस में रहते हैं और भी स्ट्रेस में रहते हैं, और आपकी पेशेंस और टॉलरेंस पावर कम हो जाती है। फिर परमात्मा कहते हैं, आप सब में पवित्रता का व्रत, आप सबने पवित्रता का व्रत लिया और वृत्ति श्रेष्ठ बनाई, क्योंकि प्योरिटी अगर है आपके अंदर औरों के प्रति, चाहे वो कैसा भी इंसान हो, कितनी गलत सोच वाला हो, गलत बोल वाला हो, गलत कर्तव्य वाला, लेकिन आपकी उसके प्रति दृष्टि पवित्रता है। अगर आप वो कर सकते हैं, अगर आप पवित्रता रख सकते हैं किसी के प्रति, तो आपका एटीट्यूड उस व्यक्ति के प्रति चेंज हो जाएगा।
सर्व आत्माओं के प्रति आत्मा भाई भाई की वृत्ति बनने से ही महान आत्मा बन गए। यही तो सारा निचोड़ है स्पिरिचुअलिटी का। अगर आप स्पिरिचुअलिटी को आध्यात्म, आत्मा अध्ययन करना, औरों को भी आत्मिक स्वरूप में देखना, अपने आप को भी आत्मिक स्वरूप में देखना, अगर ये नहीं कर पाए तो आप चाहे दुनिया की कोई भी स्पिरिचुअल लर्निंग ले लें, आप स्पिरिचुअल हैं ही नहीं। क्योंकि आपने स्पिरिट को पहचाना नहीं, अपने अंतर आत्मा को पहचाना नहीं और दूसरी आत्मा को पहचाना नहीं, और आपका आत्मिक भाव सबके साथ इक्वल नहीं है। आपके अंदर किसी प्रांत के प्रति, किसी धर्म के प्रति, किसी एक भाषा बोलने वालों के प्रति, किसी एक प्रकार के वेशभूषा के प्रति अगर आपका कुछ थोड़ा सा भी घृणा भाव, नफरत है, तो आप स्पिरिचुअल हो ही नहीं सकते हैं। और अगर, अगर आपके अंदर एक घृणा भाव है तो आप पीड़ा में हैं। अगर आपके अंदर नफरत है तो आप पीड़ा में हैं। अगर आपके अंदर उनके प्रति कोई भी नीच सोचने की भावना है तो आप पीड़ा में हैं, आप मानसिकता से बीमार हैं, आप इमोशनली बीमार हैं, आप फिजिकली भी बीमार होने वाले हैं बहुत जल्द। तो आप सोचिए, अपने ऊपर कृपा करिए। और अगर आप चाहते हैं अपने ऊपर कृपा करने के लिए और आप बीमारियों से बचना चाहते हैं, मानसिक और फिजिकल बीमारियों से, तो ब्रह्मा कुमारी इसमें आकर के सेवन डे कोर्स करिए, सच्चे आध्यात्म की तरफ आगे बढ़िए। इसी के साथ ओम शांति।